नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Margdarshan For Civil Services में। मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों, आज का मुद्दा संबंधित है आपकी ऊर्जा तथा काम करने के प्रति आपके उत्साह से कि किस प्रकार से आप खुद को ऊर्जान्वित रखें और लक्ष्य प्राप्ति के मार्ग अर्थात तैयारी को पूरे जोश और उत्साह के साथ जारी रखें। इसका साफ उदाहरण आप छोटे बच्चों से सीख सकते हैं, या यूँ कहें कि हम अपने बचपन के बारे में सोच सकते हैं कि जब हम लोग छोटे थे तो किस तरह से सुबह से लेकर शाम तक खेलते थे, हमेशा ऊर्जा से भरे रहते थे, ना खाने की चिंता रहती थी और ना थकने की। घर वाले जब तक डांट कर नहीं बुलाते थे, हम लोग खेलने की धुन में खाना पीना तक छोड़कर उसी में मगन रहते थे। ऐसा नहीं है कि हम उस समय हार जीत का डर नहीं था हमें, डर तो उस समय भी लगा रहता था, परंतु वो अस्थायी भाव नहीं था। लगता था कि क्या हुआ, आज हम हार गए तो कल फिर से जीत जाएंगे, ऐसा सोचते थे। लेकिन एक बात आज समझ में आती है कि बचपन में हमारे ऊपर कोई जिम्मेदारी नहीं थी, हम बेफिक्र रहते थे, हम अपने काम में इतना लीन रहते थे कि कोई डर अस्थायी नहीं था। लेकिन जैसे जैसे बड़े होते गए, जिम्मेदारियां बढ़ती गईं और माता पिता, घर परिवार, दोस्त, नातेदार सबकी अपेक्षाएं भी की हर समय एक अनचाहा बोझ मन पर रहने लगा कि क्या होगा आगे, अगर मैं पास नहीं हो पाया तो, मैं अनुत्तीर्ण हो गया तो, बस नकारात्मकता का भाव यहीं से आ गया। और यदि कभी वाकई किसी परीक्षा में मनचाहा अंक नहीं पाए तो यह डर एकदम से अस्थायी होता गया कि अगर मैं फेल हो गया तो क्या होगा। लेकिन बचपन में ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। हम आज के दिन हार कर भी उसकी चिंता छोड़कर अगले दिन जीतने के लिए सोचते थे और जीतते भी थे। तो आज ऐसा क्यों नहीं कर पा रहे हैं? हम डर, प्रतिस्पर्धा, तनाव, दबाव, अपेक्षाएं, इन सब ने हमारे मन मस्तिष्क को जकड़ लिया है, जिससे वाकई न केवल हमारी कार्य क्षमता कम हुई है बल्कि उत्साह में भी कमी आई है। इसे दूर करने के लिए क्या करें ताकि ऊर्जा बनी रहे और उत्साह कम न होने पाए? सबसे पहला उपाय है कि रचनात्मकता। अगर आपका मन विचलित हो और परेशान हो तो आप कुछ रचनात्मक काम कर सकते हैं, जैसे कोर्स की बोझिल किताबों को छोड़ के कभी जीवनी, Motivational कहानियाँ, मनोरंजक वीडियो आप देख सकते हैं, जिससे मन हल्का होगा और आपकी बोरियत दूर होगी और आपका उत्साह भी बना रहेगा। दूसरे यह कि आपका उद्देश्य स्पष्ट होना चाहिए। इससे आपको दिशायुक्त तैयारी करने में मदद मिलती है और स्वयं का आकलन करके खुद को उत्साहित कर सकते हैं कि मैंने इतना काम पूरा कर लिया है। इसके अलावा कुछ समय अपनी हॉबी को भी दें तो बेहतर होगा। और अंत में सबसे ज़रूरी बात ये कि अपने भीतर के बच्चे को न मरने दें। इसका सीधा सा मतलब यही है कि अपने डर और झिझक को दूर फेंकिए और स्वयं ही अपने बचपन की ऊर्जा और सक्रियता का ख्याल करके खुद को उत्साहित महसूस करिए। शेष अगले भाग में। नमस्कार और धन्यवाद।